दिवाली पर Boondi ke Laddu का प्रसाद भगवान को न चढ़े, ऐसे कैसे हो सकते हैं? हाँ जी, मैं भगवान के लिए घर पर ही अक्सर Boondi ke Laddu का प्रसाद बनाती हूँ। ये मैं बाहर से नहीं लाती क्योंकि बाहर बहुत मिलावट इस टाइम होती है, तो अच्छा है कि हम घर पर ही बनाएँ। लेकिन ये Boondi ke Laddu कोई ऐसे वैसे लड्डू नहीं है, इसको मैंने बहुत ऑथेंटिक तरीके से बनाया। हाँ जी, इसको ना तो मैंने फ्राई करके ग्राइंड करके बनाया है, ना ही सोक करके बनाया। इसको मैंने इस तरीके से बनाया है कि यदि आप पहली बार भी बनाएँगे तो बहुत बढ़िया बनेंगे और इनका स्वाद तो ऐसा है कि जितना खाओ लेकिन मन नहीं भरेगा। इतने सुंदर देखने में ही लग रहे हैं कि बस एक मिल जाए, लेकिन मैंने भी अभी तक एक भी नहीं टेस्ट किया है कि भगवान को भोग लगाए बिना कैसे खा सकते हैं, तो दिवाली तक वेट करना ही पड़ेगा। तो चलिए इसको बनाते हैं मेरे साथ। बहुत ऑथेंटिक तरीके से मैं बताऊंगी कि आप यदि पहली बार भी बनाएंगे तो बिल्कुल अच्छे से आप इसे बना लेंगे, कोई गलती नहीं होगी। तो यहाँ सबसे पहले आप देखिए मैंने बेसन लिया। बेसन आप मोटा लीजिए पतला लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ मैंने बिल्कुल दबा दबा कर एक कप बेसन लिया है। मैंने कप का यूज़ इस तरीके से किया है, लेकिन आप इसकी जगह घर का कोई भी बर्तन, चाहे वो कटोरी हो, कप हो, गिलास हो, कोई भी मेजरमेंट लेके उसी तरीके से आप बना सकते हैं। तो सिंपली ये 120 ग्राम बेसन है, इसको मैंने ले लिया है अच्छे से दबाकर, और अब इसको हम यहाँ पर छान लेंगे। तो यहाँ पर हमें बेसन को छानना ही होता है, तो इसलिए आप मोटा हो या बारीक कोई भी बेसन यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसको हम अच्छे से यहाँ पर इस तरीके से सारे को छान लेंगे। छानना बहुत ज़रूरी है, जिससे हमारे जो लड्डू बनेंगे वो बहुत, जो कहते हैं उनकी जो बारीकी होती है, सॉफ्टनेस होती है, वो बिल्कुल कैसे बहुत दानेदार बनते हैं, वो इसीलिए बनते हैं क्योंकि हम पहले तो अच्छे से इसको छान लें। अब छानने के बाद देखिए मैंने सारे बेसन को अच्छे से छान लिया है। अब हमें इसमें पानी डालना है। पानी हम बहुत ध्यान से डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसको तब तक अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक इसमें बहुत अच्छे से बिल्कुल पतला और चिकना बिल्कुल घोल हमें यहाँ पर तैयार करना है। घोल को तैयार करने से पहले हमें इस बात का ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा पानी ना हो जाए, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे जैसे इसमें डले भी ना बने, लम्स भी ना बने और ये बहुत अच्छे से फिट जाए। तो इस तरीके से देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल रही हूँ और इतने बेसन में हमें यहाँ वन थर्ड तक पानी लग जाएगा। हाँ जी, इसमें पानी डालना है और पानी भी बहुत धीरे-धीरे डालेंगे और अच्छे से देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितनी बारीकी में फेंट कर रही हूँ और साथ में साथ चेक भी करती जा रही हूँ कि ये कितना थिक है और कितना लूज़ इसको बनाने के लिए हमें पानी की आवश्यकता पड़ेगी। तो इन सब बातों का ध्यान रखते हुए थोड़ा-थोड़ा करके हमें पानी मिलाना है। तो आप देखिए एक कप पानी लगभग उसमें हमने वन थर्ड तक यूज़ कर लिया है। तो इस तरीके से अभी और इसमें पानी लगेगा।
टोटल पानी यहाँ पर वन थर्ड कप तक यूज हो चुका है। तो देखिए ऐसी थिकनेस हमें चाहिए। अब आपको दिख रहा होगा घोल बहुत पतला हो गया, बस बहुत पतला घोल चाहिए, बस इसकी चम्मच पर परत लग जाए, बस उतना ही गाढ़ा होना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से मैं आपको इसकी यहाँ कंसिस्टेंसी चेक करा रही हूँ। और साथ ही साथ देखिए अब मैं फिंगर से ऐसे लेयर पे देखिए निशान लगाएंगे तो ऐसी पतली लेयर हमें दिखाई देगी। तो इसी तरीके का घोल हमें चाहिए होता है यदि आप इसको पतली बूंदियों वाला बनाना चाह रहे हैं। हाँ जी, कंसिस्टेंसी उस पर डिपेंड करती है कि आप कैसी boondi ke Laddu चाहते हैं। यदि मोटी boondi का चाहते हैं तो थोड़ा सा गाढ़ा भी कर सकते हैं, और यदि पतली boondi का चाहते हैं तो इसको पतला बनाएंगे इस तरीके से जैसे मैंने बनाया है। अब देखिए यहाँ पर मैंने आज मैं इसको यहाँ पर ऐसे दही के पैकेट में बनाकर दिखा रही हूँ। चाहे आप दूध का पैकेट भी ले सकते हैं, मोटा एक कोई भी पैकेट ले लीजिए, उस पर अच्छे से ये बन जाएंगे। तो इस पैकेट को मैंने इस पर डाल दिया। यहाँ पर मैं झाले का यूज़ नहीं कर रही, हलवाई अक्सर झाले का यूज़ करते हैं, लेकिन आज मैं आपको यहाँ पर बिना झाले के कैसे बना सकते हैं बहुत आसान तरीके से, जब भी घर पे मन करे आप बना सकते हैं। कोई किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, सिंपली आपको बेसन होना चाहिए घर पे और ये बनकर आपका तैयार हो जाएगा बिल्कुल ज़बरदस्त वाला। तो देखिए इसमें हम ये घोल डाल देंगे। घोल हमको डालते वक्त इस बात का ध्यान रखना, पूरा भरना नहीं है, थोड़ा सा ऊपर से छोड़ देंगे इस तरीके से। अब देखिए मैंने इसमें ढाई कलछुल डालने के बाद इतना ये हो गया। अब सबसे जो कहते हैं इम्पोर्टेंट काम है वो ये है कि हम इसकी जो कट लगाते हैं वो हमें कैसा लगाना है। यदि आपको मोटी boondi चाहिए, जो मोटी वाली, तो उसमें हम क्या करेंगे, छेद बड़ा रखेंगे। यदि हमें पतली boondi चाहिए तो हम यहाँ पर बहुत छोटा सा यहाँ पर कट लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से, देखिए पहले मैंने ऊपर से बंद कर दिया रबर बैंड की हेल्प से, और अब हम क्या करेंगे, इसको देखिए ऐसे मुंह पकड़ेंगे और बहुत छोटा सा, जितना छोटा हो सके उतना छोटा हम यहाँ पर एक छेद करेंगे। और छेद करने के बाद देखिए तेल गरम था और उस पर मैं हाथ से इसको डाली। हाथ से डालते वक्त हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है। पहली बात, तेल हमें मीडियम फ्लेम पर गरम करना है। गरम होने के बाद गैस को बिल्कुल स्लो कर देंगे, नहीं तो boondi सारी जल जाएंगी। और डालने के बाद हाथ को बहुत हाई से हमें इस पर ऐसे डालना है। ये मेरा पहला राउंड है, इसमें थोड़ी सी boondi अच्छी नहीं बन पाई क्योंकि मुझे भी अंदाज़ा नहीं लग पा रहा था कि ये कितनी ऊंचाई से इसको डालूं। तो पहली बार मेरी ऐसे बनी है, लेकिन इसके बाद सारी बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो गई। तो ये मीडियम फ्लेम पर पहले करना है, फिर गैस स्लो कर कर हम इसे भूनेंगे। और फिर देखिए फ्राई जब अच्छे से हो जाएगी तो देखिए मैंने यहाँ चाय की छन्नी का यूज़ किया है, क्योंकि इससे अच्छा कुछ नहीं है इनको छानने के लिए, क्योंकि इतने छोटे इनके दाने होते हैं कि निकल जाते हैं। आप देखिए मैंने गैस सेकंड राउंड का बनाने जा रही हूँ। तो देखिए ऐसे हमें गैस को बिल्कुल स्लो कर देना है इस बात का ध्यान रखिएगा, पहले गरम रहेगा तेल और उसके बाद बिल्कुल स्लो कर देंगे। तेल भी बहुत हाई गरम ना हो, बिल्कुल मीडियम गरम होना चाहिए और इसको बहुत हाई से हमें डालना है और हा, हाथ को बहुत शेक करते हुए जिससे इसकी जो ड्रॉप आएंगी वो टूटती जाएंगी। और इस तरीके से डालने के बाद हमें एक बार में बहुत ज़्यादा नहीं डालना, नहीं तो कुछ पकेंगी कुछ कच्ची रह जाएंगी। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि एक बार में इतने से ज़्यादा ना डालें। अब देखिए इसका रंग ही बता रहा है कि बहुत अच्छे से पक गई है। तो इसे छन्नी की हेल्प से मैं ऐसे छानती जाऊंगी। तो एक बार में ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो ये अच्छे से नहीं बन पाएंगे। थोड़ा थोड़ा करके हमें डालना है। तो ये देखिए सेकंड राउंड की बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर बूंदी बनकर निकली है। इसी तरीके की हमें बूंदी चाहिए होता है। आप इस तरीके की बूंदी चाहते हैं तो बना सकते हैं। यदि आपको थोड़ी और मोटी वाली बूंदी पसंद है तो आप इसका छेद थोड़ा सा बड़ा कर सकते हैं। अब देखिए इसको इस तरीके से हम दूसरे तीसरे बोलूँगी अब तो मैं, तीसरे राउंड की भी मैंने ऐसे डालकर छान ली है। तो ये तरीका है boondi ke Laddu के लिए। सबसे मुश्किल काम यही होता है इसको फ्राई करना, जिसको फ्राई करते हुए बहुत सारी बातों का ध्यान रखना होता है। गैस कैसे रखनी होती है, कितनी ऊंचाई से हमें इसको डालना होता है। यदि हम इन सब बातों को ध्यान रखेंगे तो आराम से बूंदी बना लेंगे। और इस यही यदि आपने समझ लिया तो पूरे लड्डू में और कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप देखिए एक राउंड का सारा बेसन ख़त्म हो गया। अब लास्ट में सेकंड राउंड में मैं जो भी बेसन है इसमें डाल दूँगी। इस तरीके से एक कप बेसन लिया था आपके सामने मैंने 120 ग्राम, और उसमें हमें दो राउंड में इतना सारा बन जाएगा। इसमें लगभग आराम से यहाँ पर 10 से 12 लड्डू बन जाएंगे, जो लगभग आधा किलो के करीब है। और आपको मैं ड्रॉप भी दिखा रही हूँ चेक करके। देखिए इस तरीके से मैं डाल रही हूँ। आपने नोटिस किया होगा कि यहाँ मैंने <laughs> वही दही वाला पैकेट नहीं यूज़ किया, प्लेन पैकेट यूज़ किया है। तो हाँ जी, क्योंकि मुझे थोड़ा सा छेद उसका बड़ा लगा तो फिर मैंने दूसरे में पलट के उसके छेद में छेद किया। तो देखिए सारी बूंदियाँ यहाँ पर तैयार हो गई। आप देख के पता लगा सकते हैं कि कितनी बारीक ये बनी है और सब भी बराबर है, कोई छोटा बड़ा नहीं है, लगभग सब एक ही साइज़ में हुई है और कलर भी बहुत अच्छा हुआ है। तो अब आइए इसके लिए हम यहाँ पर चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो मीठा घर पर बना रहे तो मीठा हम अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो जितना बेसन था उसका मैंने वन थर्ड चीनी लिया है। आप वैसे तो आप वन पूरा का जितनी बेसन है उतनी चीनी भी ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन घर पर बनाए तो थोड़ा मीठा कम होगा तो अच्छा लगेगा। तो इसलिए मैं उसमें थोड़ा सा चीनी कम कर दिया, वन थर्ड डाल दिया। और डालने के बाद इसमें हम जितना चीनी है उसका आधा पानी डालेंगे। और डालने के बाद देखिए हमें चीनी को अच्छे से घोल लेना है और ये सब कुछ हम मीडियम फ्लेम पर करेंगे। देखिए इस तरीके से चीनी को अच्छे से हमें पानी के साथ मिक्स कर लेना है। अब देखिए जब भी हम लड्डू लेते हैं तो उसका एक कलर होता है, तो वो कलर के लिए मैं यहाँ पर ORANGE कलर यूज़ कर रही हूँ। आँखों को आदत हो चुकी होती है कि लड्डू को उसी कलर में देखने की, तो उसके बिना ये अधूरे लगेंगे। तो इसीलिए मैंने बिल्कुल बूंद भर कह सकती है, चुटकी भर यहाँ पर कलर डाला है। ये ऑप्शनल है, आपको यदि ऐसे खाना पसंद हो तो आप ऐसे भी बनाकर खा सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप कलर डालें। अब देखिए कलर डालने के बाद हमें चीनी को कोई एक तार के नहीं पकाना, बस चीनी को घोलना था, चीनी अच्छे से घुल गई है। तब उसके बाद हम सारी बूंदियों को इसमें डाल देंगे। देखिए बूंदी कितने अच्छे कलर में दिख रही हैं और साथ ही साथ देखिए सारे का साइज़ बराबर है, कोई बहुत मोटा नहीं, बहुत पतला नहीं, सब इक्वली है। इसी तरीके की बूंदी हमें चाहिए होती है जब भी हम लड्डू बनाएं। अब हमें यहाँ पर तीन से चार मिनट तक तब तक बूंदियों को चाशनी के साथ पकाना है जब तक बूंदी अच्छे से चाशनी में सोख ना जाए और ये चाशनी बिल्कुल हमारी लटपट हो जाएगी, बिल्कुल भी ये लूज़ कंडीशन में नहीं दिखेगी। तो इस तरीके से बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसको चलाते हुए ऐसे मिक्स करेंगे। इतने में ये तीन से चार मिनट में बहुत अच्छे से यहाँ पर बूंदी चाशनी में बिल्कुल सोख हो जाएगी। तो देखिए कितने अच्छे से अब मैं आपको चेक दिखा रही हूँ। अब देखिए कोई भी चाशनी लूज़ कंडीशन में नहीं बची है, सारा ही इसमें बूंदी ने सोख लिया है। इस तरीके का हमें इस यहाँ पर टेक्सचर चाहिए होता है जब भी लड्डू बनाएं। तो ये बिल्कुल अब रेडी है, इसमें हमें कुछ नहीं करना। लास्ट में हम यहाँ पर इस तरीके से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़े से मगज़ के बीज कह सकते हैं या खरबूजे के बीज एक से दो चम्मच डाल सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर इलायची पाउडर भी एक चम्मच डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ऐसा कुछ नहीं डाला, बस मैंने यहाँ पर मगज़ के बीज को ऐड किया है। अब इसके बाद इसको अच्छे से सारे में मिला देंगे। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है, रंग आया है। अब इसको हमें ठंडा करना है, तो ठंडा करने से पहले हम इसको एक बर्तन में यहाँ पर निकाल लेंगे। बिल्कुल ऐसे ही हलवाई बनाते हैं, लेकिन वो झाले का यूज़ करते हैं। हम बिना झाले के भी इसको घर पर बना सकते हैं, बहुत मुश्किल नहीं है। आप बस मेरे तरीके से बनाइएगा, ज़रूर बना लेंगे। तो देखिए यहाँ प्लेट में निकाल देंगे और 10 से 12 मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे थोड़ा ये ठंडा हो जाए बाइंडिंग के लिए। तो इसको इतना ही ठंडा करना, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, नहीं तो ये बहुत थोड़े टाइट हो जाएंगे, बनेंगे नहीं। तो इस बात का ध्यान रखें कि 10 मिनट से 12 रखें। तो देखिए यहाँ स्पैचुला में जो भी बूंदी लगी हुई थी सबको मैं यहाँ स्पून की हेल्प से निकाल लूँगी। इस तरीके से आप बनाकर घर पर शुद्ध भगवान को प्रसाद और भोग लगा सकते हैं, क्योंकि बाहर बहुत मिलावट होती है, बहुत ज़्यादा डिमांड आती है दुकानों पे, तो वो लोग गड़बड़ करते ही हैं चीज़ें। तो अब देखिए ठंडा हो गया, तो अब मैं साथ ही साथ इसको बांधने भी लगी हूँ। तो इस तरीके से देखिए बहुत आसानी से आप लड्डुओं को जो भी छोटे साइज़ में, बड़े साइज़ में, जैसी शेप जितने साइज़ का आपको लड्डू चाहिए उस साइज़ के आप यहाँ पर लड्डू बना सकते हैं। हाथों से बस इनको बाइंड करना है और गोल गोल शेप देनी है। तो इस तरीके से देखिए एक लड्डू बन भी गया और अब मैं इसी तरीके से सारे लड्डू यहाँ पर बना लूँगी। तो इस तरीके से मैंने तो इस दिवाली पर गणेश जी, लक्ष्मी जी के लिए भोग का प्रसाद बना लिया है। आप बताइएगा आप इसको कब बनाते हैं और आप इसको कितनी क्वांटिटी में बनाते हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। मेरे घर में तो इतना काफ़ी है। अब देखिए कितना सुंदर रंग आया, कितने चिकने चिकने ये निकले, मन कर रहा है बस मिल जाए, लेकिन हमें अभी नहीं खाना, वेट करना है।
जैसा कि मैंने बताया कि दिवाली के लिए हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर सारे लड्डू बना लिए हैं और इसमें जैसा कि मैंने बोला था बारह लड्डू बने एक कप बेसन में। अब देखिए दिवाली का टाइम
हर जगह हम सुंदरता बनाते हैं तो उसी तरीके से हमें मिठाइयाँ हो या खाने की कोई भी रेसिपी हो, उसको भी सुंदर से सुंदर बनाकर खाएँ तो मज़ा ही अलग हो जाता है, दुगना हो जाता है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने थोड़ी सी यहाँ पर चांदी की परत लगा दी है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो लगाइए, नहीं तो इसके बिना भी आप सिंपली बना सकते हैं। बस कुछ बातों का ध्यान रखिएगा, बूंदी के लिए जो भी हम घोल बनाएंगे वो बहुत अच्छा मैश होना चाहिए और साथ ही साथ उसकी थिकनेस और उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो चेक कर लीजिएगा। और साथ ही साथ हमने जितना बेसन लिया है शुगर भी उतना ही लेंगे। यदि हम बैलेंस अच्छा रखेंगे तो हमारे लड्डू परफेक्टली बिल्कुल बाज़ार को फेल करने वाले बनेंगे और भगवान तो खुश होंगे ही जब इतने अच्छे लड्डू भगवान को चढ़ेंगे। तो ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको मज़ा ही आ जाएगा और बार-बार आप इस तरीके से बनाएंगे और इंजॉय करेंगे। तो इस दिवाली पर बनाइए, इंजॉय करिए, फैमिली फ्रेंड्स को खिलाइए, सबको बहुत अच्छा लगेगा और सब आपसे इसकी रेसिपी ज़रूर पूछेंगे। तो बनाइएगा और बताइएगा आज का वीडियो आपको कैसा लगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो कोई कंजूसी मत करिएगा, दिवाली का टाइम है, गिफ्ट कर दीजिएगा लाइक करके, सब्सक्राइब करके। जल्दी मिलूंगी फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय।